Karva Chauth इस साल एक नवंबर को पड़ रहा है। इस दिन जो पत्नी होती है अपने पति की लंबी उम्र के लिए पूरा दिन निर्जल व्रत रखती है। ऐसे में आज हम आपको बताने जा रहे हैं, अगर करवा चौथ के दिन आप अपनी पत्नी को Candle light Dinner कराना चाहते हैं लखनऊ में, तो कुछ ऐसे रेस्टोरेंट हैं जहां ले जाकर आप उनकी पूरे दिन भर की थकान को दूर करा सकते हैं और इस दिन को और स्पेशल बना सकते हैं। इन रेस्टोरेंट में पहला नाम है ताज के साहिब कैफे का, जो कि बेहद रोमांटिक प्लेस है और अच्छा बजट है। इसके अलावा हजरतगंज के हॉर्न्स में भी आप अपनी पत्नी को Candle light Dinner करा सकते हैं। यहाँ का एम्बियंस आपको बेहद रोमांटिक लगेगा और तमाम सेल्फी पॉइंट्स भी बने हुए हैं, जैसा कि आप सामने देख सकते हैं। ये कम बजट का रेस्टोरेंट है और यहाँ पर आपको चाइनीज से लेकर इंडियन फूड और साउथ फूड तक मिलेगा। ये प्लेस आपके करवा चौथ के लिए बेस्ट हो सकती है। इसके अलावा आप घनी छांव रेस्टोरेंट जो कि फैजाबाद रोड पर है, यहाँ पर भी एक प्राइवेट कैबिन लेकर के Candle light Dinner को और भी रोमांटिक और यादगार बना सकते हैं। ये जगह भी बेहद रोमांटिक है। करवा चौथ पर आप बाटी चोखा रेस्टोरेंट में भी अपनी वाइफ को सरप्राइजिंग Candle light Dinner करा सकते हैं। इसकी खूबसूरती देखकर आपकी वाइफ दिन भर की थकान और व्रत की थकान को भूल जाएंगी। और यहाँ तमाम सेल्फी पॉइंट्स बने हैं जहाँ पर आप अपने इस खूबसूरत पल को कैमरे में कैद कर सकते हैं। करवा चौथ के दिन ऐसे में बाहर Candle light Dinner कराना अपनी वाइफ को सच में यहाँ पर यादगार हो सकता है। इसके अलावा शेफ ऑन व्हील्स जो कि बेहद रोमांटिक प्लेस है और अभी जल्दी में लखनऊ में खुला है, यहाँ पर भी ले जा सकते हैं। गोमती की नदी का किनारा और Candle light Dinner यहाँ पे करवा चौथ के दिन आपको हमेशा याद रहेगा। अगर आप और भी यूनिक रेस्टोरेंट ट्राई करना चाहते हैं तो रेल कोच रेस्टोरेंट जो कि चारबाग रेलवे स्टेशन पर है, यहाँ भी ले जा सकते हैं। और यहाँ पर अपनी सीट को भी आप करवा चौथ की एक थीम पर सजवा भी सकते हैं। तो बेहद रोमांटिक रेस्टोरेंट ये भी आपका साबित हो सकता है। इसके अलावा अगर आप अपनी पत्नी के चेहरे पर मुस्कान लाना चाहते हैं तो the yellow house restaurant भी ट्राई कर सकते हैं। यहाँ पर रोबोट खाना सर्व करते हैं, जिसे देखकर आपकी पत्नी भी दंग रह जाएंगी। और यहाँ बने सेल्फी पॉइंट्स भी आपको और आपकी पत्नी के लिए करवा चौथ के दिन को और भी खास बना देंगे। तो ये थे लखनऊ के कुछ यूनिक रेस्टोरेंट जहां पर आप करवा चौथ के दिन Candle light Dinner करने के साथ ही इस दिन को यादगार बना सकते हैं। लखनऊ से अंजलि सिंह, Local18।